Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, आज से हम शुरू कर रहे हैं क्लास एट की हिस्ट्री। ठीक है, आपको पता है क्लास सिक्स की हिस्ट्री, क्लास सेवन्थ की हिस्ट्री हम लोग कवर कर चुके हैं। क्लास एट की हिस्ट्री शुरू कर रहे हैं। ओके, और बहुत महत्वपूर्ण क्लास, प्रारंभिक कथन कैसे, कब और कहाँ की बात करेंगे। और ये शुरुआत, ये फर्स्ट चैप्टर आपका है क्लास एट का। बहुत सारी चीज़ों को इसमें जानेंगे, समझेंगे। हम अवधियाँ कैसे तय करते हैं किसी चीज़ की, ठीक है, उसका टाइम कैसे फिक्स करते हैं उसके बारे में बताएंगे। औपनिवेशिक क्या होता है वो समझेंगे, और प्रशासन अभिलेख तैयार करता है इसके बारे में जानेंगे, सर्वेक्षण का बढ़ता महत्व समझेंगे। इस तरीके से इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अच्छा चैप्टर है। आइए शुरू करते हैं। जो इसमें बेहतर चीज़ें हैं बस वही समझेंगे, फालतू का नहीं पढ़ेंगे। जिससे फालतू है सब इसके पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। बस यहाँ पे एक आप देख पा रहे हैं, एक ब्राह्मण जो है, ये एक ब्राह्मण है जो ब्रिटेनिया को शास्त्र भेंट कर रहे हैं। आप ये देख पा रहे हैं, ये शास्त्र जो है इनको भेंट किया जा रहा है। ओके, जेम्स रेनेल द्वारा तैयार किए गए पहले नक्शे का आवरण चित्र सत्रह सौ बयासी का है। रॉबर्ट क्लाइव ने रेनेल को हिंदुस्तान के नक्शे तैयार करने का काम सौंपा था। किसने? रॉबर्ट क्लाइव ने। किसको? रेनेल को। क्या सौंपा था? हिंदुस्तान के नक्शे, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान का नक्शा तैयार करने का काम सौंपा था। भारत पर अंग्रेजों की विजय के समर्थक रेनेल को वर्चस्व स्थापित करने की प्रक्रिया में नक्शे तैयार करना बहुत महत्वपूर्ण लगता था। ये जो ऊपर इमेज है इसमें दिखाया गया है कि भारत के लोग स्वेच्छापूर्वक अपनी इच्छा से अपने प्राचीन पवित्र ग्रंथ ब्रिटिश सत्ता की प्रतीक ब्रिटेनिया को सौंप रहे हैं, मानो वे उसे भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए आने का आग्रह कर रहे हों। यानी कि भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए आने का आग्रह कर रहे हो, किसी भी तरीके से हमारा जो भारतीय संस्कृति है वो बची रहे। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये सब इसमें कुछ नहीं है। एक यहाँ पे आप इमेज देख पा रहे होंगे, लिप्टन्स टी, ये एक विज्ञापन है, ठीक है, और इसमें ये बताया गया है पुराने विज्ञापनों से हमें ये समझने में मदद मिलती है कि नए उत्पादों के लिए बाज़ार किस तरह तैयार हुए और किस तरह नई रुचियां चलन में आई। जो पुराना विज्ञापन दिखाया गया उसके बेस पे जो आगे का फ्यूचर है वो भी तय हो जाता है, उससे एक्सपीरियंस मिल जाता है, सीखने समझने को मिल जाता है कि आगे जो नई चीज़ है वो हमारी कितनी चलेगी या लोग उसको पसंद करेंगे नहीं करेंगे। तो उन्नीस सौ बाईस में लिप्टन चाय के लिए तैयार किया गया ये विज्ञापन इस बात की ओर संकेत करता है कि दुनिया भर के शाही लोग यही चाय पीते हैं। इस तस्वीर में पीछे की तरफ एक भारतीय महल दिखाई दे रहा है। इस तस्वीर में पीछे की तरफ एक भारतीय महल आप देख पा रहे हैं आसानी से, ठीक है। ये क्या है? ये एक भारतीय महल आपको दिखाई दे रहा होगा।
ठीक है, क्या है, भारतीय महल दिखाई दे रहा है, जबकि अगले हिस्से में ब्रिटेन की रानी विक्टोरिया का तीसरा बेटा राजकुमार आर्थर घोड़े पर बैठा हुआ है। राजकुमार आर्थर को ड्यूक ऑफ कनॉट की पदवी दी गई थी। किसको? राजकुमार आर्थर को। ड्यूक ऑफ कनॉट किसको कहा गया? राजकुमार आर्थर को। ठीक है, जो कि रानी विक्टोरिया का तीसरा बेटा था। ओके, तो यहाँ पे ये जो लिप्टन चाय है उसका विज्ञापन यहाँ पे दिखाया गया है। Famous all over the world, Lipton tea, coffee and provisions, ये सब करके इसमें लिखा हुआ है। आगे बढ़ेंगे तो भारत ने ब्रिटिश, देखिए पॉइंट कहता है कि भारत में ब्रिटिश इतिहासकारों ने जो इतिहास लिखे उनमें हर एक गवर्नर जनरल का शासन महत्वपूर्ण है। ये इतिहास प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स के शासन से शुरू होते थे। नोट कर लीजिए, प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वॉरेन हेस्टिंग्स। और आखिरी वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन के साथ खत्म होते हैं। आखिरी वायसराय कौन? Lord Mountbatten. अलग अलग चैप्टर्स में हम दूसरे governor general Hastings, Wellesley, Bentinck, Dalhousie, Canning, Lawrence, Lytton, Ripon, Curzon, Hardinge, Irwin, इन सब के बारे में पढ़ते चलेंगे। ठीक है, तो अब अगर हम बात आगे बात करें तो जब हम इतिहास या कोई कहानी लिखते हैं या उसे टुकड़ों या चैप्टर्स में बांट देते हैं तो हम ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि हर चैप्टर में कुछ सामंजस्य रहे, हर चैप्टर एक दूसरे से जुड़ा हो। ठीक है, तो इस इसका मकसद कहानी को इस तरह सामने लाना होता है कि उसे आसानी से समझा जा सके और याद रखा जा सके। इस प्रक्रिया में हम सिर्फ उन घटनाओं पर जोर देते हैं जो उस कहानी को पेश करने पेश करने में मददगार होती है। जो इतिहास गवर्नर जनरलों के जीवन के इर्द गिर्द चलता है उसमें भारतीयों की गतिविधियां कोई मायने नहीं रखती। ध्यान दीजिए, जो इतिहास गवर्नर जनरलों के जीवन के इर्द गिर्द चल रहा है, भाई इसमें ये सिर्फ गवर्नर जनरल की बात करेगा तो इसमें भारतीयों की गतिविधियां मायने नहीं रखती, उनके लिए वहाँ कोई जगह नहीं होती है। अब आगे हम बात करेंगे, देखिए ये एक इमेज आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये है वॉरेन हेस्टिंग्स। कौन है? वॉरेन हेस्टिंग्स। सत्रह सौ तिहत्तर में पहले गवर्नर जनरल बने। कौन? Warren Hastings. इतिहास की किताबों में गवर्नर जनरलों के कारनामों, जीवनियों में उनकी गौरव गाथाओं और तस्वीरों में उनके भव्य व्यक्तित्व को उभारा जाता था। तो ये सत्रह सौ तिहत्तर में पहले गवर्नर जनरल बने थे वॉरेन हेस्टिंग्स। उनकी इमेज यहाँ पे आप देख पा रहे हैं।
तो अब हम बात करें कि हम अवधियां कैसे तय करते हैं, किसी चीज़ की अवधि, उसका समय कैसे तय करते हैं। देखिए 1817 में स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने तीन विशाल खंडों में हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया यानी कि ब्रिटिश भारत का इतिहास नामक एक किताब लिखी। यहाँ से प्रश्न अक्सर पूछ लेता है, तो ध्यान रखिएगा कि a history of British India नामक पुस्तक जेम्स मिल ने लिखी थी और तीन विशाल खंडों में लिखी थी। ठीक है, 1817 में। इस किताब में उन्होंने क्या बताया? इस किताब में उन्होंने भारत के इतिहास को हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश इन तीन कालखंडों में बांटा था। ठीक है, और कालखंडों के इस निर्धारण को ज़्यादातर लोगों ने मान भी लिया। आगे बात करेंगे तो इतिहास को हम अलग-अलग कालखंडों में बांटने की कोशिश क्यों करते हैं, इसकी भी एक वजह है। हम एक दौर की खासियतों, उसके केंद्रीय तत्वों को पकड़ने की कोशिश करते हैं, इसलिए ऐसे शब्द महत्वपूर्ण हो जाते हैं जिनके सहारे हम समय को बांटते हैं। ये शब्द अतीत के बारे में हमारे विचारों को दर्शाते हैं कि जो समय बीत गया, जो पास्ट चला गया, उसके बारे में हमारे अपने क्या थॉट्स हैं। वे हमें बताते हैं कि एक अवधि से दूसरी अवधि के बीच आए बदलावों का क्या महत्व होता है। यह हमें बताते हैं कि एक समय से दूसरे समय तक का जो बदलाव आया है वो चेंजेस किस तरीके से आए हैं, उनका क्या इंपॉर्टेंस है। तो मिल को लगता था कि सारे एशियाई समाज सभ्यता के मामले में यूरोप से पीछे हैं, सभ्यता के मामले में यूरोप से पीछे हैं। इतिहास की उनकी समझदारी ये थी कि भारत में अंग्रेजों के आने से पहले यहाँ हिंदू और मुसलमान तानाशाहों का ही राज चलता था। यहाँ चारों ओर केवल धार्मिक बैर, जातिगत बंधन और अंधविश्वासों का ही बोलबाला था, ऐसा उनका मानना था, ऐसी उनकी समझदारी थी। ठीक है, आगे हुआ क्या कि मिल की राय में क्या है कि मिल की राय में ब्रिटिश शासन भारत को सभ्यता की राह पर ले जा सकता था। वो कह, मिल ये सोच रहा था कि जो ब्रिटिश अगर, अगर हम लोग राज करेंगे, अगर अंग्रेज राज करेंगे, ब्रिटिश शासन रहेगा तो भारत सभ्यता की ओर जाएगा, वो अंधविश्वास को छोड़ेगा, वो जो धार्मिक जो भावनाएं हैं, जो जातिगत बंधन है, उनसे वो मुक्त होगा। इस काम के लिए जरूरी था कि भारत में यूरोपीय शिष्टाचार, कला, संस्थानों और कानूनों को लागू किया जाए। मिल ने तो ये तक सुझाव दिया था कि अंग्रेजों को भारत के सारे भूभाग पर कब्जा कर लेना चाहिए ताकि भारतीय जनता को ज्ञान और सुखी जीवन प्रदान किया जा सके। ऐसा किसकी राय थी? ऐसी राय मिल की थी। मिल ये चाहता था कि अगर हम पूरे भारत की ज़मीन पर कब्जा कर लेंगे, लोगों को अपने अंडर में ले लेंगे, तो उनको हम ज्ञानी और सुखी बना देंगे। उनका मानना था कि अंग्रेजों की मदद के बिना हिंदुस्तान प्रगति नहीं कर सकता।
इतिहास की इस धारणा में अंग्रेजी शासन प्रगति और सभ्यता का प्रतीक था। इतिहास की धारणा में जो अंग्रेजी शासन रहा वो प्रगति और सभ्यता का प्रतीक माना माना गया। अंग्रेजी शासन से पहले सारा अंधकार का दौर था। क्या इस तरह की धारणा को स्वीकार किया जा सकता है कि अंग्रेजी शासन से पहले अंधकार का ही दौर था, अंग्रेजी शासन ने ही हम जो है भारतीयों के जीवन में प्रकाश लाने का काम किया? ऐसा नहीं है। देखिए आगे बढ़ेंगे। प्राचीन भारत में सारे शासकों का भी एक धर्म नहीं होता था, उनके अलग-अलग धर्म होते थे। जो जिस जिसको जो धर्म अच्छा लगे, जिसको जिस तरीके की मान्यताएं अच्छी लगे वो उसको मानता था। अंग्रेजों द्वारा सुझाए गए वर्गीकरण से अलग हटकर इतिहासकार भारतीय इतिहास को आमतौर पर प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक काल में बांटकर देखते हैं। इस विभाजन की भी अपनी समस्याएं हैं। इतिहास को इन खंडों में बांटने की ये समझ भी पश्चिम से आई है। कहाँ से आई है? पश्चिम से, वेस्टर्न से। पश्चिम में आधुनिक काल को विज्ञान, तर्क, लोकतंत्र, मुक्ति और समानता जैसी आधुनिकता की ताकतों के विकास का युग माना जाता है। इसको, इतिहास को इन खंडों में बांटने की ये सब पर समझ पश्चिम से आई है और पश्चिम आधुनिक काल को विज्ञान, तर्क, लोकतंत्र, मुक्ति, समानता जैसी आधुनिकता की जो ताकतें हैं उनके विकास का युग माना जाता है। उनके लिए मध्यकालीन समाज वे समाज थे जहां आधुनिक समाज की ये विशेषताएं नहीं थी। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अंग्रेजों के शासन में लोगों के पास समानता, स्वतंत्रता या मुक्ति नहीं थी, ना ही यह आर्थिक विकास और प्रगति का दौर था अंग्रेजों के शासन में। आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम समझेंगे औपनिवेशिक क्या होता है। देखिए, कहता है कि इस किताब में आप पढ़ेंगे कि किस तरह अंग्रेजों ने हमारे देश को जीता और स्थानीय नवाबों और राजाओं को दबाकर अपना शासन स्थापित किया। कहाँ पढ़ेंगे? इसी किताब में आगे पढ़ेंगे। तो आप देखेंगे किस तरह उन्होंने अर्थव्यवस्था और समाज पर नियंत्रण स्थापित किया, अपने सारे खर्चों को निपटाने के लिए राजस्व वसूल किया, अपनी ज़रूरत की चीज़ों को सस्ती कीमत पर खरीदा, निर्यात के लिए महत्वपूर्ण फसलों की खेती कराई, ठीक है, ताकि उनका निर्यात हो, उनकी कुछ कमाई हो। और इन सारी कोशिशों के कारण क्या बदलाव आया, आप ये भी जानेंगे कि ब्रिटिश शासन के कारण यहाँ की मूल्य मान्यताओं और पसंद नापसंद, रीति रिवाज, तौर तरीकों में क्या बदलाव आए, ये सारी चीज़ें हम इस बुक में आगे जानेंगे। जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से इस तरह के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो इस प्रक्रिया को औपनिवेशीकरण कहा जाता है। पॉइंट को नोट कर लीजिए। जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो ये प्रोसेस औपनिवेशीकरण कहलाता है।
आगे समझेंगे। देखिए, प्रशासन अभिलेख तैयार करता है, इस पॉइंट को समझिए, वेरी इंपॉर्टेंट, अच्छा टॉपिक है। कहता है कि अंग्रेजी शासन द्वारा तैयार किए गए सरकारी रिकॉर्ड इतिहासकारों का एक महत्वपूर्ण साधन होते हैं। अंग्रेजों की मान्यता थी कि चीज़ों को लिखना बहुत महत्वपूर्ण होता है और उनके लिए हर निर्देश, हर योजना, नीतिगत फैसले, सहमति, जांच को साफ-साफ लिखना जरूरी था। ऐसा करने के बाद चीज़ों का अच्छी तरह अध्ययन किया जा सकता था और उन पर वाद विवाद किया जा सकता था, उसको लेकर के डिस्कशन किया जा सकता था। इस समझदारी के चलते ज्ञापन, टिप्पणी, प्रतिवेदन पर आधारित शासन की संस्कृतियां भी धीरे-धीरे पैदा हुई। अंग्रेजों को ये भी लगता था कि तमाम जो अहम दस्तावेज हैं, दस्तावेजों और पत्रों को संभाल करके भी रखना जरूरी होता है, लिहाजा उन्होंने सभी शासकीय संस्थानों में अभिलेख कक्ष भी बनवा दिए। तहसील के दफ्तर, कलेक्ट्रेट, कमिश्नर के दफ्तर, प्रांतीय सचिवालय, कचहरी, सबके अपने रिकॉर्ड रूम होते थे। महत्वपूर्ण दस्तावेजों को बचाकर रखने के लिए अभिलेखागार यानी कि आर्काइव और संग्रहालय जैसे संस्थान भी बनाए गए ताकि जो महत्वपूर्ण दस्तावेज हैं, जो महत्वपूर्ण कागज हैं, उनको बचा करके रखा जाए ताकि वो चीज़ें समय पर काम आए। 19वीं सदी की शुरुआत में प्रशासन की एक शाखा से दूसरी शाखा के पास भेजे गए पत्रों और ज्ञापनों को आप आज भी अभिलेखागार में देख सकते हैं। वहां आप जिला अधिकारियों द्वारा तैयार किए गए नोट्स और रिपोर्ट पढ़ सकते हैं या ऊपर बैठे अफसरों द्वारा प्रांतीय अधिकारियों को भेजे गए निर्देश और सुझाव दे सकते हैं। 19वीं सदी के शुरुआती सालों में इन दस्तावेजों की सावधानीपूर्वक नकलें भी बनाई जाती थी। यहाँ एक इमेज आपके सामने है। भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार 1920 के दशक में बनाया गया ये अभिलेखागार देखिए कितना बढ़िया सुंदर लग रहा है। जब नई दिल्ली का निर्माण हुआ तो राष्ट्रीय संग्रहालय और राष्ट्रीय अभिलेखागार दोनों ही वायसराय के निवास के नज़दीक बनाए गए थे। राष्ट्रीय संग्रहालय और राष्ट्रीय अभिलेखागार कहाँ बनाए गए? वायसराय के निवास, जहाँ वायसराय रहते थे उसके नज़दीक। और इससे पता चलता है कि अंग्रेज़ों की सोच में इन संस्थानों का कितना भारी महत्व था। उन्होंने पास में ही बनवा लिया ताकि सारी चीज़ें सुरक्षित रहें और हमें आसानी रहे और इस पर ध्यान भी रखा जा सके इस तरीके से। और ये जो सारी चीज़ें होती थी उन्हें खुश नवीशी के माहिर लिखते थे। खुश नवीशी या सुलेख नवीस ऐसे लोग होते हैं जो बहुत सुंदर ढंग से चीज़ें लिखते हैं।
ध्यान रखिएगा, प्रश्न आपसे पूछ लेगा खुशनवीसी या सुलेख नवीस क्या होता है। जो बहुत सुंदर ढंग से चीज़ें लिखते हैं उन्हें खुशनवीसी कहते हैं। 19वीं सदी के मध्य तक छपाई तकनीक भी फैलने लगी थी। इस तकनीक के सहारे अब प्रत्येक सरकारी विभाग की कार्रवाइयों के दस्तावेजों की कई कई प्रतियां भी बनाई जाने लगी थी। सर्वेक्षण का बढ़ता महत्व। औपनिवेशिक शासन के दौरान सर्वेक्षण का चलन भी महत्वपूर्ण होता गया। अंग्रेजों का विश्वास था कि किसी देश पर अच्छी तरह शासन चलाने के लिए उसको सही ढंग से जानना जरूरी होता है। अगर उस पर शासन करना है तो वहाँ पे वहाँ की हर चीज़ को समझना जरूरी होगा। ठीक है, उसका उस देश का एटमॉस्फेयर किस तरीके का है, कौन सी फसल अच्छी होती है, वो लोग किस चीज़ पर ज़्यादा जोर देते हैं वहाँ के निवासी, ठीक है, ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं। 19वीं सदी की शुरुआत तक पूरे देश का नक्शा तैयार करने के लिए बड़े-बड़े सर्वेक्षण किए जाने लगे। गांव में राजस्व सर्वेक्षण किए गए। इन सर्वेक्षणों में धरती की सतह, मिट्टी की गुणवत्ता, वहाँ मिलने वाले पेड़ पौधों और जीव जंतुओं तथा स्थानीय इतिहासों और फसलों का पता लगाया जाता था। मिट्टी की गुणवत्ता कैसी है, वहाँ मिलने वाले जो पेड़ पौधे जीव जंतु हैं उनका स्थानीय इतिहास और फसलों, उनका स्थानीय इतिहास क्या रहा है, कौन सी फसलें वहाँ बेहतर होती हैं। अंग्रेजी, अंग्रेजों की राय में किसी इलाके का शासन चलाने के लिए इन सारी बातों को जानना जरूरी है, तभी आप अच्छे तरीके से वहाँ का शासन चला पाएंगे। 19वीं सदी के आखिर से हर 10 साल में जनगणना भी की जाने लगी। जनगणना के जरिए भारत के सभी प्रांतों में रहने वाले लोगों की संख्या, उनकी जाति, इलाके और व्यवसाय के बारे में जानकारियाँ इकट्ठा की जाती थी। इसके अलावा वानस्पतिक सर्वेक्षण, प्राणी वैज्ञानिक सर्वेक्षण, पुरातात्विक सर्वेक्षण, मानवशास्त्रीय सर्वेक्षण, वन सर्वेक्षण आदि कई दूसरे सर्वेक्षण भी यहाँ पे किए जाते थे। इतनी बात क्लियर हो गई, वेरी गुड। यहाँ पे एक इमेज आप देख रहे हैं, शरीफे का पौधा, 1770 का दशक ये था, तब ये शरीफे का पौधा तब की इमेज है। देखिए कहता है कि अंग्रेजों द्वारा बनाए गए सॉरी अंग्रेजों द्वारा बनाए गए वानस्पतिक उद्यान और प्राकृतिक इतिहास के संग्रहालय में विभिन्न पौधों के नमूने और उनसे संबंधित जानकारियाँ इकट्ठा की जाती थी। इन नमूनों के चित्र स्थानीय कलाकारों से बनवाए जाते थे। अब इतिहासकार इस बात पर ध्यान दे रहे हैं कि इस तरह की जानकारी किस तरह इकट्ठा की जाती थी और इससे उपनिवेशवाद के बारे में क्या पता चलता है। आज भी इसके बारे में खोज जारी है। एक इमेज आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये बंगाल में मानचित्रण और सर्वेक्षण काम चल रहा है, ठीक है, और जिसमें प्रिंसेप, जेम्स प्रिंसेप द्वारा बनाई गई तस्वीर 1832 की है। कहता है कि ध्यान से देखें कि सर्वेक्षण में इस्तेमाल होने वाले सारे उपकरणों को चित्र के अगले हिस्से में दिखाया गया है।
ये देखिए यहाँ पे एक कैमरा लगा हुआ है, एक यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है, ठीक है। ये सब चीज़ों को सर्वेक्षण कर रहे हैं और मुझे लग रहा है शायद ये कैमरा नहीं कुछ और अपना जो भी इनका मशीन वगैरह होगी उसको लगाया हुआ है। चित्रकार इस परियोजना के वैज्ञानिक स्वरूप पर खासतौर पर जोर देना चाहता है, क्योंकि ये चीज़ें वैज्ञानिक तौर पर ही जो है सही हो सकती हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। पॉइंट कहता है कि अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह है ये। तस्वीरों को भी बहुत ध्यान से देखना चाहिए, उनसे हमें चित्रकार की सोच पता चलती है। अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों द्वारा तैयार की गई सचित्र पुस्तकों में यह तस्वीर कई जगह दिखाई देती है। इस तस्वीर के नीचे लिखा होता था, बागी सिपाही लूट खसोट में लगे हुए हैं। अंग्रेजों की नज़र में विद्रोही जनता लालची, दुष्ट और बेरहम थी। और अंग्रेजों की नज़र में क्या था, जो ये सोचते थे जो जनता हमसे विद्रोह कर रही है लालची है, दुष्ट है, बेरहमी है। इस विद्रोह के बारे में हम चैप्टर फाइव पे पढ़ेंगे। तो आगे बढ़ेंगे। देखिए इस तरह से इस चैप्टर में कुछ छोटी-छोटी चीज़ें दी गई और सारी वो चीज़ें बताई गई हैं जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। बाकी कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं, आज की क्लास में इतना ही। बाकी नेक्स्ट क्लास जो रहेगी वो बहुत इंपॉर्टेंट, आगे जितने भी चैप्टर हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये आपका फर्स्ट चैप्टर था, इसमें ये बताया गया है कि आगे आप किस तरह से चीज़ों को पढ़ेंगे और किस तरीके तरीके से उनकी डेट को निर्धारित किया गया है और भी बहुत कुछ, ठीक है। आइए अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर से शुरू करेंगे और इस प्रश्न, इस चैप्टर के जो भी एक आध प्रश्न रहेंगे वो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you so much. जिसने अभी तक नोट्स ना लिए हों वो हमें इस नंबर पर 9628182649 इस नंबर पे मैसेज करके नोट्स ले सकता है। Thank you so much.